देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है और ये वैकेंसी आ रही है IREL की तरफ से, इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी आ रही है। ये जो है एक पीएसयू है जो कि आता है आपको department of atomic energy, Bharat सरकार का परमाणु ऊर्जा विभाग के अंदर में ये वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, पीएसयू है। तो जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा। अच्छी खासी यहाँ पर पोस्ट है और इसमें जेई और एई वैकेंसी के लिए यहाँ पर वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बी बी टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर जो फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हैं बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल है अप्लाई कर सकते हैं। सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ, उसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिनसे कि आने वाले जो भी सारी वैकेंसी आती रहती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। Telegram और WhatsApp Group से जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा, उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया, वहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसी अपडेट मिलती रहती है जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ और ये नोटिफिकेशन पीडीएफ भी आपको Telegram पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। ये वैकेंसी की इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो देख सकते हैं तीस दस दो हज़ार तेईस से आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और इसकी जो लास्ट डेट है चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस है, इस डेट तक आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। ये इसका इंपॉर्टेंट डेट है, जरूर से इसको ध्यान में रखिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अप्लाई ऑनलाइन लिंक दे दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो पोस्ट है, डिटेल्स ऑफ पोस्ट की बात करें तो देख सकते हैं ग्रेजुएट ट्रेनी कुछ पोस्ट है और डिप्लोमा ट्रेनिंग की कुछ पोस्ट है। तो यहाँ पर जो ग्रेजुएट ट्रेनिंग का जो पोस्ट है, जिसमें यहाँ पर फाइनेंस और एचआर वैकेंसी है, इसके लिए एस वन ग्रेड की सैलरी मिलेगी पच्चीस हज़ार से लेकर के अड़सठ हज़ार का ये पे स्केल है। और जो डिप्लोमा ट्रेनिंग आपको ये जूनियर इंजीनियर के इक्विवेलेंट आपको जॉब देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और केमिकल ब्रांच में वैकेंसी है। और एक ट्रेनिंग का पोस्ट है, जियोलॉजिस्ट या पेट्रोलॉजिस्ट का पोस्ट है और ट्रेनिंग केमिस्ट का पोस्ट है। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है डिप्लोमा ट्रेनिंग की थर्टी सेवन पोस्ट है, जिसमें कि सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और केमिकल ब्रांच है। ग्रेजुएट ट्रेनिंग की पोस्ट है, जिसमें ग्रेजुएशन अगर आप कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। अपर एज लिमिट 26 ईयर्स यहाँ पर दिया गया और जब आपकी ट्रेनिंग पीरियड रहेगी उस दौरान आपकी यहाँ पर ये thirty seven thousand two hundred rupees ये आपको और प्लस एच आर ए आपको ये दी जाएगी। तो अच्छी खासी यहाँ पर आपकी सैलरी मिलने वाली है, जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा। जब आपकी ट्रेनिंग खत्म हो जाएगी तब आपका परमानेंट जॉब इसमें हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लिए जो ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, ग्रेजुएट इन कॉमर्स में अगर आप कर रखे होंगे तो अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस में देख सकते हैं not required, अगर आप लोग यहाँ पर फ्रेशर कैंडिडेट हैं बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो ग्रेजुएट ट्रेनिंग एचआर में है, ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन, तो अगर आप लोग नॉन टेक्निकल फील्ड में ग्रेजुएशन कर रखे हैं या अगर आप बी बी टेक कर रखे हैं तो भी यहाँ पर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा ट्रेनिंग का जो पोस्ट है इसमें अगर आप थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं यहाँ पर सिविल में या मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल या केमिकल इंजीनियरिंग में, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा ट्रेनिंग के पोस्ट में आपका थ्री ईयर का डिप्लोमा क्वालिफिकेशन यहाँ पर दिया गया है, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट है बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जियोलॉजिस्ट का जो पोस्ट है इसमें ग्रेजुएशन इन जियोलॉजी में कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
और केमिस्ट का जो पोस्ट है थ्री ईयर का डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग या graduate in science with chemistry as a major subject. तो यहाँ पर अगर आप थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं किसी भी ब्रांच में या किसी भी डिसिप्लिन में तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी ब्रांच स्पेसिफाई करके यहाँ पर नहीं दिया गया और कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, तो बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए परमानेंट जॉब्स है, जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर अच्छी खासी ये अपॉर्चुनिटी निकल करके आ रही है, तो अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हो तो आपके लिए यहाँ पर परमानेंट जॉब मिल जाएगी। एज में रिलैक्सेशन की बात करें तो कुछ जो कैटेगरीज है, यूआर कैटेगरी में आपको रिलैक्सेशन या रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। OBC S T S T category में आपको कुछ यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा, जो कि थ्री ईयर का, फाइव ईयर का, टेन ईयर का, टेन प्लस थ्री ये आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। अब बात करते हैं यहाँ पर मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो इसकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में जो भी आप इसमें स्कोर करोगे उसके आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होगा। रिटन टेस्ट जो है बाइलिंगुअल में होगी, आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगी। उसमें जो भी आप मार्क स्कोर करोगे उसके आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होगा। सीबीटी एग्जाम होगा। पेपर वन जो है आपका यहाँ पर हंड्रेड ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जो कि आपका डिसिप्लिन से रिलेटेड होगा। और जो पेपर टू होगा वो आपका फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे ऑब्जेक्टिव का, जो कि जनरल नॉलेज अवेयरनेस या रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी और जनरल इंग्लिश से यहाँ पर रहने वाली है। इसमें आपको कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, जो भी आप यहाँ पर स्कोर करोगे आपका पॉजिटिव होगा, यहाँ पर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं देखने के लिए मिल रही है। उसके बाद बात करें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की, तो फोर्टी परसेंट है ये आपका you are category, E W S और ओबीसी कैटेगरी के लिए, और S C S T P W D के लिए थर्टी फाइव परसेंट आपका ये रहने वाली है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स। हम बात करते हैं कि इसमें आपकी जो रिटन टेस्ट है उसकी सेंटर कहाँ पर होगी, तो ये जो कंडक्ट होंगे ये कुछ सिटीज़ दिए गए हैं, जो कि आपका written test examination will be held in Mumbai, Nagpur, Thiruvananthapuram, Kochi, Bhubaneswar और नागरकोइल। ये तीन चार पाँच लोकेशंस हैं जहां पर आपकी एग्जामिनेशन सेंटर, आप यहां पर दो ऑप्शन अपना जो भी नियरेस्ट हो उसको चूज कर सकते हैं, जहां पर आपकी एग्जामिनेशन सेंटर यहां पर बनाए जाएंगे और यहां पर आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। बात करें इसकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग की, तो इसमें जो है लिखा गया है candidate may be posted anywhere in units या office of I R E L, only candidates willing to serve anywhere in India should apply. तो आपकी इसमें कहीं पर भी पोस्टिंग हो सकती है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने होंगे for the candidate of U R, जो भी ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करेंगे, और जो S C S T P W D या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं या जो फीमेल कैंडिडेट हैं उन लोगों को यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। आप लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। मेल कैंडिडेट को पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा, जिसको आप लोग यहाँ पर debit card, credit card, UPI, net banking के माध्यम से पे कर सकते हैं। कैसे इसको अप्लाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन का, या ये इसका Official Website है, इस Website पर विजिट करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से, उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें हार्ड कॉपी सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, तो बस आपको ओनली ऑनलाइन अप्लाई कर देना है। यहाँ पर भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं तो आप इसको रीड कर सकते हैं, जिसमें कि डिटेल्स वाइज सभी कुछ यहाँ पर दिया गया है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे सभी कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं।
जो भी ऑल इंडियन सिटीजन्स हैं, ओनली इंडियन नेशनल्स जो भी हैं, यहाँ पर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो कहीं से भी किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो कट ऑफ डेट है चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस है, तो इस डेट से पहले का सभी कुछ आपके पास होना चाहिए। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी अगर रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जो भी इस पीडीएफ में मेन इन्फॉर्मेशन दी गई थी सभी कुछ मैंने आपको बता दिया। ये नोटिफिकेशन पीडीएफ आप हमारे Telegram Channel से ज्वाइन होकर के डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और Telegram Channel से और WhatsApp Group से ज़रूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। वहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है। जो भी WhatsApp Group या Telegram Channel है वहाँ पर बहुत सारे ऐसे अपडेट मिलती रहती है जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ, तो मैं वहाँ पर डाल देता हूँ, तो वहाँ से आप अपडेटेड रह सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप लोग TESTBOOK पर अभी तक साइन अप नहीं किया या TESTBOOK के बारे में आपको नहीं पता है तो आप लोग विजिट कर सकते हैं TESTBOOK पे। यहाँ पर आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब्स के एस्पायरेंट्स हैं, किसी भी जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब्स की, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे बेनिफिट मिल जाते हैं। सेवेंटी थाउजेंड प्लस यहाँ पर मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, सेवेंटीन थाउजेंड यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर के टेस्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर आप री अटैम्प्ट कर सकते हो। तो ये आपको मिलेगा सभी चीज़ एक जगह पर, जो कि TESTBOOK है, वहाँ पर आपको जाना होगा। उसका अभी ऑफर चल रहा है, उसका जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। Offer Link से आप लोग डाउनलोड कीजिए, अपना साइनअप कीजिए। अगर आप पहले से आपके फ़ोन में होगा तो वहाँ पर Apply Coupon Code दिखेगा, उस पर जा करके आपको ये Coupon Code अप्लाई करना है PKO3PL। ये आपको Coupon Code अप्लाई करोगे तो इंस्टेंट टेन परसेंट का वहाँ पर डिस्काउंट हो जाएगा किसी भी पास को अगर आप बाई करते हो। TESTBOOK का दो पास आता है, एक नॉर्मल पास, तो नॉर्मल पास में ओनली आपको मॉक टेस्ट मिलेगा और पास प्रो अगर आप बाई करते हो तो यहाँ पर आपको ये सभी चीज़ अल्सो इसमें इंक्लूड होंगे। ये सभी चीज़ आपको पास प्रो में देखने के लिए मिलेगा। तो अगर आप लोग पी वाई क्यू लगाना है तो आप लोग पास प्रो को आप लोग परचेज कीजिएगा। अगर आप लोग पी वाई क्यू नहीं लगाना है तब आप लोग नॉर्मल पास को परचेज कर सकते हैं।